Friends, welcome back to my channel radiology career. तो आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है चैनल पे। फ्रेंड्स देख रहे हैं आप लोग, मैं आपके सामने नेक्स्ट पेपर लेके आ चुका हूँ। यहाँ पे जो नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारा हुआ वो है फ्रेंड्स कम्युनिटी हेल्थ। आप देख रहे हैं सामने लिखा हुआ है subject code and paper I D भी साथ में दिया हुआ है। और आ, हमारा जो कोर्स है वो है B S C radio medical imaging technology या फिर B M R I T, B R I T, सारा कुछ बोलते हैं, आपको पता है। मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले रोल नंबर मेंशन करना होता है, जो कि मैंने कर दिया है क्लास में। और जो क्वेश्चंस है, टोटल क्वेश्चंस यहाँ पे नौ दिए हैं। ये सारा कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। फर्स्ट सेक्शन में आपको दसों करना होता है और सेकंड जो आपका यहाँ पे मिलता है वहाँ पे पांच क्वेश्चंस होते हैं, पांच में आपको चार करना होता है। और थर्ड सी सेक्शन में आपको सिर्फ तीन में से दो करने होते हैं, जो कि दस मार्क्स के होते हैं। तो मतलब यहाँ पे आपको टेन नंबर के टू करने हैं, ट्वेंटी मार्क्स यहाँ पे, और फाइव के भी आपको फोर करने हैं, तो यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स लाने। और जो टेन क्वेश्चंस आपको करना जरूरी है वो है दो नंबर के, और यहाँ पे इसमें भी ट्वेंटी मार्क्स, यानी कि सिक्सटी मार्क का आपका फाइनली सारा पेपर हो जाता है। चलिए फटाफट देखते हैं क्वेश्चंस कैसा है इसमें। तो हम फटाफट देख लेते हैं। टाइमिंग हमारा थ्री आवर्स का होता है पूरा पेपर लिखने का फ्रेंड। तो चलिए जानते हैं क्वेश्चन कैसा है। तो सेक्शन ए में हम बात करते हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन था अटेम्प्ट the following. जो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है इम्यूनाइजेशन। इम्यूनाइजेशन किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स इम्यूनाइजेशन वही होता है जिसमें हम वैक्सीनेशन करते हैं, उसी को हम इम्यूनाइजेशन कहते हैं। इसी के बारे में बताना था, दो नंबर में सिंपल था। और नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा हैजर्ड इन वर्क प्लेस। यहाँ पे देख सकते हैं second question hazard in work place का मतलब जो हम किसी वर्क प्लेस में काम करते हैं वहाँ क्या हार्मफुल है, इसके बारे में बताना। नेक्स्ट हमारा सी क्वेश्चन था एपिडेमियोलॉजी ट्राइड। ये एपिडेमियोलॉजी ट्राइड के बारे में यहाँ पे एक्सप्लेन करना था, छोटा सा, ज़्यादा कुछ नहीं। और नेक्स्ट था principle of primary health care. तो प्राइमरी हेल्थ केयर जो सबसे पहला उपचार पेशेंट को दिया जाता है, इसके बारे में। और नेक्स्ट क्वेश्चन था advantage of national family planning methods. यहाँ फैमिली प्लानिंग मेथड्स के बारे में बताता था, जो नेशनल फैमिली प्लानिंग होती है, जो अरेंजमेंट की जाती है गवर्नमेंट की तरफ से नेशनल प्लानिंग के थ्रू, उसके बारे में। नेक्स्ट था हमारा कंपनाइजेशन एक्ट। कंपनाइजेशन एक्ट क्या होता है? इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि कोई भी कंपनी जिसमें काम करता है कोई वर्कर, तो वो कंपनी उसको एक पॉलिसी प्रोवाइड करती है, अगर जिसको कुछ हो जाता है तो इंश्योरेंस एक तरह का प्रदान करती है। तो इस एक्ट के तहत उसको आ, आ, मिल जाता है, कुछ फ़ायदा मिल जाता है, तो इसी के बारे में बताना था। और नेक्स्ट था aim of epidemiology. Next question था, ये भी बढ़िया सिंपल था। ऑक्यूपेशनल हेल्थ, जो ऑक्यूपेशन करते हैं उसका हेल्थ, उससे रिलेटेड चीज़ के बारे में बताना था। नेक्स्ट था list of various vector borne disease, borne disease के बारे में बताना था यहाँ पे। और नेक्स्ट था what do you understand by demography. Demography क्या होता है इसके बारे में यहाँ समझा देना था सिंपली। तो दो नंबर के ये क्वेश्चन आए थे हमारे। चलिए फटाफट देखते हैं सेक्शन बी पे क्या। फ्रेंड सेक्शन बी में भी हम देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन था discuss contraceptive method of family planning. Contraceptive contraceptive method जो होता है, यहाँ पे टू मेथड्स होते हैं, एक होता है परमानेंट मेथड, एक कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो होता है टेम्परेरी, के बारे में बता देना था। और थर्ड क्वेश्चन था prevention of communicable disease. Communicable disease के बारे में सारा कुछ यहाँ पे डिफाइन करना था। नेक्स्ट था कंट्रोल ऑफ ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस वही होता है जिसको आप टी बी के नाम से जानते हैं फ्रेंड्स। टी बी आप समझ सुना होगा इस रोग के बारे में, ये वही है ट्यूबरक्लोसिस। नेक्स्ट था define health, write about determination of health. तो यहाँ डिफाइन करना था हेल्थ के बारे में और डिटर्मिनेशन जो उसके बारे में सारा कुछ हमें एक्सप्लेन करके अच्छे से बताना था। चलिए फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्स। यहाँ पे फ्रेंड्स फाइव क्वेश्चन है, आपको सिर्फ फोर ही करना है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। नेक्स्ट हमारा what do you mean by mental health, mental health का क्या मतलब है ये समझाना था। और explain the role of therapist, जो थेरेपिस्ट होता है कि मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम में थेरेपिस्ट का क्या रोल होता है इसके बारे में यहाँ पे लिख देना था। सिंपल छोटा सा, ज़्यादा कुछ था नहीं फ्रेंड्स, और फाइव मार्क्स का क्वेश्चन था। यहाँ पे आप अगर जो एक से डेढ़ पेज में डिफाइन कर देते हैं तो बहुत अच्छा मार्क्स आपका बन जाता है। तो नेक्स्ट सेक्शन सी में फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो what is epidemiology concept of disease, तो एपिडेमियोलॉजी जो होता है इसका कॉन्सेप्ट डिजीज बताना था और describe the nature history of disease और इसके हिस्ट्री के बारे में सारा कुछ एक्सप्लेन करना, explain the agent factors of disease, जो फैक्टर्स होते हैं उसके एजेंट फैक्टर्स के बारे में बताना था, जो डिजीज है उसके एजेंट फैक्टर्स के बारे में। और नेक्स्ट क्वेश्चन था discuss various health problem of vulnerable group, तो वल्नरेबल ग्रुप में क्या क्या आता है उसके बारे में बताना था। जैसे कि वल्नरेबल ग्रुप में आता है कि प्रेग्नेंट वुमेन आती हैं, चिल्ड्रन आते हैं, इनके बारे में सारा कुछ एक्सप्लेन करना था फ्रेंड। और नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नाइन जो कि लास्ट क्वेश्चन था। यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चन थे, सिर्फ दो ही करने होते फ्रेंड, टेन इंटू टू यानी कि ट्वेंटी मार्क्स के लिए। नेक्स्ट है एक्सप्लेन the various activities, जो various activities in national malaria control programme, तो नेशनल मलेरिया कंट्रोल प्रोग्राम जो होता है उसमें क्या एक्टिविटीज होती है। And explain the impact of social culture, और एक्सप्लेन करना था सोशल कल्चर क्या होता है उसके बारे में, practice in determining health of the individual, और जो इंडिविजुअल जो नागरिक जो नॉर्मल लोग होते हैं उनके बारे में क्या इन पे इफेक्ट कल्चर सारा कुछ यहाँ पे डिफाइन कर देना था। तो ये था हमारा questionpaper, जो नेक्स्ट questionpaper हुआ कम्युनिटी हेल्थ का, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये हमारे सिलेबस में है कम्युनिटी हेल्थ। तो आप यहाँ से पता कर दे, पता लग रहा होगा आपको कि कैसा पेपर होता है, ज़्यादा कोई टफ पेपर नहीं, नॉर्मल पेपर है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर जो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके जाना फ्रेंड्स, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलेंगे नई वीडियो के साथ एक नेक्स्ट लास्ट पेपर को लेके। Thank you so much.